एलो गाईस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताओंगा गाईस कि Samsung Galaxy M35 5G phone में आप लोग Auto correction को कैसे off कर सकते हो अगर आपके पास एक Samsung Galaxy M35 5G phone है और इस phone में जो आपको Auto correction को बंद कर देना है अगर आप लोग आप जो है अपने keyboard से कुछ भी type कर रहे हो और जो भी type कर रहे हो गाईस वो जो तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसाना आए विडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सबस्क्राइब जरूर से कर लिई JOSHYis तो चलिए गईस विडियो को स्टारट करते हैं auto correction को off करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने keyboard को open करना है किसी भी search बार पे click करेंगे तो आपका keyboard आ जाएगा keyboard आने के बाद keyboard में ही आपको एक settings का option मिलेगा तो इस settings के option पे click कर दीजिए click करने के बाद सबसे पहले तो आपको एक option मिलेगा predictive text का तो इस option को आपको यह आपर से off कर देना है off करती देख सकते हैं आपर auto replace, subject, text correction यह सब जो automatically आपर से off हो जाएंगे उसके बाद यहापर आपको एक option मिलेगा गाई more typing options का इस पे click करना है click करने के बाद auto capitalization को यह आपर से off कर सकते हो double space जो automatically double space हो जाएं और यह आपर full stop लग जाएं उसको आप लोग आपर से off कर सकते हो तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Samsung Galaxy M35 5G phone में आप लोग auto correction को off कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में दब तक के लिए बाई